Hello Friends, Welcome to My Tech Support Channel Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung phone के camera के एक secret feature के बारे में इसे hidden feature भी हम बोल सकते हैं क्योंकि काफी सारे लोग इस feature के बारे में नहीं जानते हैं Friends, ये एक secret feature है ये मैंने कल जी देखा था तो मुझे लगा कि इसके बारे में आपको बताना चाहिए ये कैसा feature है, इसकी मदस से आप अपने photos 360 degree में ले सकते हैं और virtual reality के साथ अगर आप उस photo को देखते हैं तो आपको ऐसा महसूस ही नहीं होगा कि आप real में आगे की चीज़ को देख रहे हैं सामने वाली चीज़ को या फिर वो एक photo है इसके लाबे friends में आपको बता दूँ इस feature को लेकर मैंने काफी सारी application search की थी, install की थी लेकिन मुझे इस तरह की कोई भी application नहीं मिली, मैं सोच रहा था कि ये feature सभी Android phone को मिलना चाहिए लेकिन friends मैं यहाँ पर काम्याब हो गया और मुझे केबल ये feature Samsung के phone में internally मुझे मिला जो कि एक अलग से मैंने plug-in डाउनलोड किया था हो सकता है कि मेरी नज़रों से कुछ बच गया हो हो सकता है इस तरही के हुआ application को भी पहले से ही play store पे हो या फिर किसी और phone के अंदर भी ये feature हो सकता है लेकिन मुझे ये Samsung के phone के अंदर लगा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ तो friends अगर आप जानना चाहते हैं इस सब के बारे में तो फिर देखते लिए इस वीडियो को लाश तक तो friends जिस feature की हम बात कर रहे थे उसका name है surround shot तो ये feature आपको Samsung phone के साथ जो stock camera था है उसी में मिलने वाला है basically ये feature आपको पहले नहीं मिलेगा जब आप अपने phone के camera में जाएंगे उसके बाद जब आप अपने phone के camera के mode tab को खोलेंगे तो उसके अंदर आपको काफी सारी feature मिल जाएंगे जैसा के भी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको काफी सारे new features भी देखने को मिलते होंगे जैसे कि यहाँ पर आपको एक surround shot के नाम से आपको icon नज़र आ रहा है beauty face, rear cam selfie, dual camera, sport, animated gif etc तो यहाँ पर ये सारे mode मुझे पहले नहीं मिले थे जिस से मैं मैंने phone लिया था ये सारे mode आपको download करने हुए download करने के लिए उपर की side में plus का button दिया हुआ जैसे आप plus पे click करेंगे उसके बाद सीधा आप जाएंगे galaxy apps जो की application है samsung का खुद का उसके बाद बहाँ से आप इन सारे plugin को download कर सकते हैं मैंने पहले से download किया हुआ है अगर आप अपने phone में ये सारे feature बढ़ाना चाहते हैं तो इनको download कर लिजे तो यहाँ पर जो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ आपको आपको बन वाई बन सारे फोटो लेना हूँगे ये सारे फोटो को मर्ज करतेगा और 360 फोटो हमें देदेगा तो फड़ा फट से मैं इसको थोड़ा speed में दिखा देता हूँ कि किस तरह से हम यहाँ से फोटो लेंगे तो सारे फोटो हमारे यहाँ पर save हो चुके हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा समय लगेगा हमारे सारे फोटो एक फोटो में मर्ज हो जाएंगे जो कि एक 360 फोटो बन जाएगा तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा 360 डिग्री फोटो बन जुका तो इसको मैं open करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ से पूरा का पूरा यह 360 फोटो है जिदर मैं देखना चाहूँ उधर देख सकता हूँ नीचे उपर लेफ्ट राइट कहीं भी देख सकता हूँ चाहाँ तो यहाँ पर मैं प्ले के बटन पे दबा के और टोमेटिक इसे प्ले कर सकता हूँ साथ ही अगर मैं इसको वर्चूल रियल्टी में अगर बियार वॉक्स में देखूंगा तो वहाँ पर मुझे बिल्कुल रियल फील होगा यहाँ पर मुझे कोई भी फोटोस जैसा फील नहीं होगा तो इस तरह से आप 360 फोटोस को अपने सैमसंग के फोटोस अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर करें निव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं किस नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स